बड़ी कबर आपको बता दू अंजली के दोस्त नवीन से पुलिस ने पूछताच की है इस वक्त की बड़ी कबर कंजावला केस पर अंजली का दोस्त नवीन नवीन से पूछताच हुई है और नवीन यही शक्स हो सकता है जो इस CCTV फुटेज में नज़र आ रहा है जो आपके के लिए मरोजवर्मा लेकर आए हैं exclusive तस्वीरें यही वो नवीन बताए जा रहा है अंजली का दोस्ट जिसे दिल्ली पुलिस ने पूछताच के लिए बुलाया जिससे दिल्ली पुलिस ने पूछताच की वरुन जैन करू करते हैं जानते हैं वरुन से क्या यह साफ हो पा र भी यह साफ साफ नहीं का जा सकता कि सीसी टीवी में जो शक्स दिख रहा है क्या वो नवीन ही है लेकिन सूत्र यह जरूर बता रहे हैं कि नवीन अंजली का करीबी दोस्त है और अपसे कुछी देर पहले इसी सुल्तानपुरी थाने में नवीन को पुलिस ने पूछताच क बाद ही अपसे कुछी पलो पहले नवीन यहां से बाहर निकला है कही ना कई पुलिस अब कडिया जोड रही है जिस तरीके से सीसी टीवी में नवीन सामने आया उससे पूछताच की गई कि कब वो अंजली के घर पहुचा था उन दोनों के बीच में क्या बात चीत हो रही क्या जिस समय होटल में पहुचे थे क्या नवीन भी वहापर था और अगर नवीन वहापर था तो इनके बीच में जो जगड़ा हुआ था वो क्यों जगड़ा हुआ था कब से निधी और अंजली एक दूसरे को जानते हैं उन दोनों के बीच में रिष्टे कैसे थे इन सब सवालों के जो जवाब है वो नवीन से पुलिस को बहुत बहतर तरीके से हासिल हो सकते है इसलिए नवीन भी अभी से पूरे मामले के अंदर एहम किरदार हो जाता है जिसको exclusively एबी पी नियूज ने भी दिखाया कि ठाने से बाहर निकलने के बार जैसे ही नवीन गाड़ी में बैठा हमने उससे बाच्चित करने की कोशिश कि उसने किसी सवाल का जवाब तो नहीं दिया लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि CCTV में धिक रहा शक्स नवीन ही हो सकता है और नवीन होटल में उस समय इन दोनों के साथ मौजूद था या नहीं था किस तरीके दे पूरी कडिया अपस में जुड़ेगी उन कडियों को जोड़ने के लिए नवीन का जो किरदार है वो बहुत महत्वपून हो जाता है और फिलाल कुछी देर पहले कई घंटों तक नवीन से पुलिस ने पुष्टाज की है अब आगे देखना होगा हो कि उसने अपने बयानों में क्या बताया कि निधी के किस तरीके से अंजिरी से रिष्टे थे उस दिन कैसे प्लैनिंग हुई किस ने प्लैनिंग करी कौन कितने बजे होटल से निकला इस दोरान के नवीन वा होटल पे से वे उस पुल पल पल का सीक्वेंस है उसे कनेक्ट कर रही है सीसी टीवी के जरीए और जो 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 किरदार सामने आ रहे हैं उनसे पूछ साच कर रही है जी रहे हैं मेरे साथ लोटिंग दे आपके पास अभिशेक को पाध्याय पूरा मामला महत्वपूर इसलिए हो जाता है क्योंकि पहले दिन मैं बार बार इस बात को दोरा रही हूं साल का पहला दिन था पहली जनवरी तारीक थी शाम पांच बजे का वक्त था जब ये कबर सब दीद नहीं है लेकिन जिस तरीके से इस मामले की पड़ते खुलती चली गई जिस तरीके से इस मामले में अब कडिया जुडती चली जा रही है ये मामला तो बेहत गहराता चला जा रहा है और कल तक दिल्ली पुलिस जो कह रही थी कि साब किसी तरीके का कोई कनेक्शन मृत का उसकी दोस्त का आरोपियों के साथ नहीं है अब जो किर्दार बढ़ रहे हैं इन किर्दारों का कोई कनेक्शन आरोपियों के साथ ये भी एक महत्वपूर्ण जांच का विशय होगा अभिशेक देखे रोवाना आप मुझे अच्छी तरह आदे आपने उनको उसी समय टोका बीता डीसी पी आउटर को कैसे वो कह सकते हैं कि एक्सिडेंट है ये लाइन एबी पी नूज की उसी समय से तैय हो गई थी कि आप बिना किसी जांस के कैसे साबित कर रहे हैं और जिस तरह से डीस तो ये चस्नीद आते गए किरदार आते गए और आप देखे किरदार कैसे आगे बढ़ रहे हैं और अब पुलिस अभी जो वरुन जैन बता रहे थे कि नमीन का पुलिस अब जांस कर रही है आप सोचिए 164 का बयान निधी का पहले दर्स करवा दिया है और तमाम सारे कितनी जल्दबाजी में है पुलिस और अभी इसमें कितने किरदार और आने बाकी है रोमाना ये भी बहुत ही महत्वपूर पहलू हुए ये पूरा हो जाता है जल्दी से आपको लेकर चलते हैं मनुझ वर्मा के पास मनुझ ये जो अब नए किरदार आ रहे हैं इनका आरो उसे इन्वेस्टिगेशन में इसाफ हो गया है कि आरोपियों का और जो विक्टिम है निधी और इसके अलावा जो अंजली थी उनका कोई कनेक्शन सामने नहीं आया लेकिन पुलिस का ज्याच का एंगल ये भी रहेगा कि जो ये लड़का सामने आया है इसका क्या आरोपि जोडना बाकी है अभी पुलिस किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है और पुलिस कडियों को जोडने में लगातार लगी हुई है और पुलिस की यही कोशिश है कि आखिरकार सत सामने आ सके पुलिस अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच रही है क्योंकि पुलिस जो है उसी पल से दिल्ली पुलिस को आईना दिखाने का काम इसले कर रहे हैं क्योंकि दिल्ली पुलिस बिना किसी जाच के उसी दिन ये कह रही थी कि ये तो सिर्फ एक हादसा है निशकर्श पर नतीजे पर पहुंच रही थी दिल्ली पुलिस बिना इंवेस्टिकेशन के लेकिन अ आभी आपको बताती हूं मैं अभी आपको बताती हूं कि मैरे नमकीन के चटकारे लेते हुए तक टकी मार के डेट शू को पॉज रपीट करकर के देख रहे हैं जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपनी फीवरेट डिबेट्स को रेपीट कर और डाउनलोड ABP News आपको रखे आगे